इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उप्योग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उप्योग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम इक्षा करें. अगर बोतल खोलने से पहले उसकी सील तूटी हुई हो तो उसका इस्तिमाल न करें. हमेशा अपने हाथ धोएं और डॉपर के सिरे को न चुएं. इस से आपकी आँख संक्रमित हो सकती है. इस दवा को लंबे समय तक उप्योग की आवश्यक्ता हो सकती है और ड्राइब न करें, मशीनरी का उप्योग न करें या ऐसी कोई गतिविधी न करें जिसमें स्पष्ट द्रिष्टी की आवश्यक्ता हो जब तक कि आप सुनिश्चित न हों कि आप इसे सुरक्षित रूप से कर सकते हैं. यदि आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या यदि दुश प्रभाव आपको परिशान करते हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें. यह दवा आपके द्वारा उप्योग की जाने वाली अन्य दवाओं से प्रभावित होने या प्रभावित होने की संभावना नहीं है, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं की क्या आपको कभी ग्लुकोमा हुआ है. सॉफ्ट कॉंटेक्ट लेन्स पहनते समय इसका उप्योग न करें और यदि आप इसका उप्योग करते समय आँखों में संक्रमन विक्सित करते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें. फ्लोजेल आई ड्रॉप के लाब, सुखी आँखों का इलाज, आमतोर पर आपकी आँखें आसानी से और आराम से चलने और धूल और अन्यकनों को हटाने में मदद करने के लिए पर्याप प्राकृतिक आंसू उत्पन करती हैं. यदि वे पर्याप आंसू नहीं पैदा करत होता है. वे आपकी आँखों को चोट और संक्रमन से बचाने में भी मदद करेंगे. यह दवा कुछ साइड एफेक्ट के साथ उप्योग करने के लिए सुरक्षित है. यदि आप सौफ्ट कॉन्टेक्ट लेंस पहनते हैं, तो आपको ड्रॉप्स लगाने से पहले उन्हें ह चिन्तित हैं. फ्लोगेल के सामान्य दुष्प्रभाव, आँख में जलन, आँखों में जलन, आँखों में बेचैनी, आँख में खुजली होना, आँख का दर्द, फ्लोजेल आई ड्रॉप का इस्तेमाल कैसे करें? यह दवा केबल बाहरी उप्योग के लिए है. अपने ड अरल पदार्त को पोँच दें. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद.